गृह मंत्री Amit Shah की अध्यक्षता में आज पूर्वी क्षेत्रीय परिषद की बैठक होगी। CM Nitish Kumar इस बैठक में शामिल होंगे। इसके अलावा पश्चिम बंगाल, झारखंड, ओडिशा के प्रतिनिधि शामिल होंगे। और आज की इस बैठक में झारखंड के वित्त मंत्री रामेश्वर उरांव, कल्याण मंत्री चंपई सोरेन, पश्चिम बंगाल के वित्त राज्य मंत्री चंद्रिमा भट्टाचार्य, उड़ीसा के मुख्यमंत्री प्रतिनिधि शामिल होंगे। दोपहर दो बजे से शाम के पांच बजे तक ये बैठक चलेगी और इस बैठक में राज्य के मुख्य सचिव अधिकारी और केंद्र के वरिष्ठ अधिकारी शामिल होंगे। संवाददाता आशुतोष चंद्रा ने मीटिंग की तैयारियों का जायजा लिया।
पूर्वी क्षेत्रीय परिषद की बैठक होने जा रही है और सबसे खास बात यह है कि ये बैठक पटना में होने जा रही है। हम तस्वीर आपको दिखाना चाहते हैं कि इस बैठक को लेकर के तैयारियां हो चुकी हैं। आप देख सकते हैं कि ये संवाद कक्ष है जहां पर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के साथ केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah बैठेंगे बैठक में, और जो चार राज्यों के अधिकारी हैं वो भी इस बैठक में शामिल होंगे। सबसे खास बात ये है कि कई राज्यों के मुख्यमंत्रियों को भी इस बैठक में शामिल होना था, लेकिन जो अब तक सूचना मिल रही है उसके मुताबिक पश्चिम बंगाल के, उड़ीसा के और साथ ही साथ झारखंड के मुख्यमंत्री इस बैठक में शामिल नहीं होंगे। और आप देख सकते हैं कि जो अधिक आधिकारिक तौर पर एक पोस्टर भी लगाया गया है और उस पोस्टर में इस बात की जानकारी दी गई है कि झारखंड, उड़ीसा एवं पश्चिम बंगाल के प्रतिनिधियों का हार्दिक स्वागत। यानी एक तरफ Amit Shah जो केंद्रीय गृह एवं सहकारिता मंत्री हैं उनके नाम का जिक्र है तथा झारखंड, उड़ीसा एवं पश्चिम बंगाल के प्रतिनिधियों का हार्दिक स्वागत। यानी झारखंड, उड़ीसा और पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री इस बैठक में शामिल नहीं होंगे और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के बैठक में शामिल होने की सूचना मिल रही है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार इस बैठक में शामिल होंगे और बिहार की जो डिमांड है, बिहार की डिमांड को मुख्यमंत्री केंद्र सरकार के सामने रखेंगे, Amit Shah के सामने रखेंगे। डेढ़ सौ से ज़्यादा अधिकारी पहुंच चुके हैं, केंद्र और राज्यों के अधिकारी हैं ये पहुंच चुके हैं। पटना में छः होटल बुक किए गए हैं इन अधिकारियों के लिए। जो केंद्रीय गृह मंत्री हैं Amit Shah, वो लगभग एक बजकर पचास मिनट में पटना पहुंचेंगे और दो बजे के आसपास ये बैठक शुरू हो जाएगी। पाँच बजे तक ये बैठक चलेगी। बिहार के लहजे से काफ़ी महत्वपूर्ण बैठक मानी जा रही है, क्योंकि मुख्यमंत्री ने साफ तौर पर कहा है कि इस बैठक में बिहार को विशेष राज्य का दर्जा दिया जाए, ये मांग उठाया जाएगा। साथ ही साथ जो केंद्र की योजनाएं हैं उसमें बिहार को राज्यांश काफ़ी ज़्यादा देना पड़ रहा है, ये भी मुद्दा केंद्र सरकार के सामने उठाया जाएगा। नब्बे दस का रेशियो हो, ये भी डिमांड की जाएगी। देखना दिलचस्प होगा कि आखिर किस तरह की डिमांडों पर सुनवाई होती है और क्या केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah की तरफ से बिहार को लेकर के कुछ खास दिया जाता है। कैमरा पर्सन श्याम के साथ आशुतोष चंद्रा, kashish news, पटना। बैठक हो रही है, बैठक काफ़ी महत्वपूर्ण है, कई एजेंडों पर चर्चा होनी है। ये भी कहा जा रहा है कि बिहार की तरफ से डिमांड की जाएगी कि बिहार को विशेष राज्य का दर्जा मिले, कोसी पर हाई डैम का निर्माण हो, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं, ऐसे मुद्दे हैं जिसका जिक्र होगा। हमारे साथ पूर्व डिप्टी सीएम है तारकिशोर प्रसाद जी, उनसे जान लेते हैं। सर, कितनी अहम बैठक ये माना जाए, क्योंकि आरजेडी और कांग्रेस को तो ये बैठक अहम लग ही नहीं रही।
अरे देखिए, राष्ट्रीय जनता दल एवं भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने जिस प्रकार से टिप्पणियां की है या उनके नेताओं ने टिप्पणियां की है, इसका अर्थ है कि वो बिहार को बहुत सतही तौर पर लेते हैं। भारत सरकार के द्वारा इस प्रकार की बैठकें लंबे वक्त से आयोजित की जा रही है, जहां क्षेत्रीय आधार पर उनकी समस्याएं, उसका समाधान, उसके उनके विकास के लिए और कई जो अलग-अलग आयाम होते हैं, इन सारी चीज़ों पर चर्चा होती है, जिससे भारत सरकार को उस क्षेत्र के विकास के लिए, जो उस क्षेत्र की कठिनाइयां हैं उसको दूर करने के लिए प्रयास करता है।
प्रसाद जी थे और ये बता रहे थे कि जो बैठक होने वाली है ये बैठक काफ़ी महत्वपूर्ण है, खासतौर से जो राज्य ये समझते हैं कि इस बैठक के ज़रिए वो अपने राज्य को विकसित श्रेणी में ले जा सकते हैं, विकास के लिए गाड़ी आगे बढ़ा सकते हैं, तो उन राज्यों के लिए ये बैठक महत्वपूर्ण है। और जहां तक कुछ मुख्यमंत्री नहीं आ रहे हैं तो ये उनकी गंभीरता को भी दिखाता है उनके स्टेट के प्रति। लेकिन ये बैठक काफ़ी अहम है और कहीं ना कहीं इस बैठक से बिहार को फायदा भी होगा। कैमरा, कैमरा पर्सन श्याम के साथ आशुतोष चंद्रा, kashish news, पटना।
तो केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah की अध्यक्षता में आज पूर्वी क्षेत्रीय परिषद की ये बैठक होगी। CM Nitish Kumar इस बैठक में शामिल होंगे, ये तय माना जा रहा है। इसके साथ ही पश्चिम बंगाल, झारखंड, उड़ीसा के प्रतिनिधि इस बैठक में शामिल होंगे। और आज की इस बैठक की बात करें तो झारखंड के वित्त मंत्री रामेश्वर उरांव, कल्याण मंत्री चंपई सोरेन, पश्चिम बंगाल के वित्त राज्य मंत्री चंद्रिमा भट्टाचार्य, साथ ही ओडिशा के मुख्यमंत्री प्रतिनिधि इस बैठक में शामिल होंगे। और दोपहर दो बजे से लेकर शाम के पांच बजे तक ये बैठक चलेगी। और इस बैठक में राज्य के मुख्य सचिव अधिकारी और केंद्र के वरिष्ठ अधिकारी शामिल होंगे।
तो आज की ये बैठक काफी महत्वपूर्ण, बिहार के कई ऐसे मुद्दे हैं जिसे इस बैठक में उठाया जाएगा, पटल पर रखा जाएगा। देखना ये महत्वपूर्ण होगा कि इस बैठक के दौरान कौन-कौन सी मुख्य ऐसी बातें होती हैं जिस पर चर्चा की जाती है। सहयोगी आशुतोष चंद्रा हमारे साथ जुड़े हुए हैं। आशुतोष, आज की ये बैठक काफी महत्वपूर्ण है। इसके अलावा अगर बात करें तो झारखंड और पश्चिम बंगाल के प्रतिनिधि इस बैठक में शामिल हो रहे हैं। हालांकि बिहार से अगर बात करें तो CM Nitish Kumar का अभी जो जानकारी है इसे लगभग तय माना जा रहा है कि नीतीश कुमार इस बैठक में शामिल होंगे। क्या अपडेट है आपके पास?
नहीं, बिल्कुल मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के बैठक में शामिल होने की जानकारी मिल रही है, लेकिन ये पहले माना जा रहा था कि तीन राज्यों के और सीएम वहां पर मौजूद रहेंगे, लेकिन जो अब जानकारी मिल रही है उसके मुताबिक पश्चिम बंगाल, उड़ीसा और झारखंड के प्रतिनिधि, सरकार के प्रतिनिधि शामिल होंगे, उसमें अधिकारी शामिल होंगे।
जी।
मुख्यमंत्री के शामिल होने की सूचना नहीं मिल पाई है। तो स्वाभाविक तौर पर बैठक बहुत महत्वपूर्ण थी, लेकिन तीन राज्यों के सीएम वहां पर नहीं रहेंगे। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार अमित शाह केंद्रीय गृह मंत्री के सामने होंगे और मजबूती से अपनी बातों को रखेंगे। स्वाभाविक तौर पर इस बैठक की नजरें बिहार नजरों में देखें तो बिहार की नजरें पहले से ही इस बैठक पर थी और बिहार के लिए ये एक विशेष अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि नीतीश कुमार ने पहले भी कहा था कि बिहार को स्पेशल स्टेटस मिलना चाहिए और इस बैठक के जरिए वो इस डिमांड को फिर से दोहराएंगे, क्योंकि हाल के दिनों में जो जाति गणना हुई है उसके बाद से बिहार सरकार ने आरक्षण का दायरा बढ़ाया है और जाति गणना के जरिए बिहार सरकार ने ये बताने की कोशिश की है कि बिहार को कितनी परेशानी हो रही है, यहाँ के लोग कितने पिछड़े हैं और उनको और क्या देने की आवश्यकता है जिससे उनका उनकी, उनकी बेहतरी हो सके, बिहार की तरक्की हो सके।
जी।
तो इसके लिए पैमाना तय किया गया बिहार को विशेष राज्य का दर्जा, ताकि जो केंद्रांश है, केंद्रांश में, में बिहार को ज़्यादा हिस्सा मिले और जो केंद्र प्रायोजित योजनाएं हैं उसमें बिहार सरकार चाहती है कि नब्बे फीसदी हिस्सा जो है वो केंद्र सरकार का हो, मात्र दस फीसदी हिस्सा राज्य सरकार का हो।
जी।
तो ये भी प्रस्ताव इस बैठक में दिया जाना है। तो मुझे लगता है कि ये बैठक काफ़ी, चूंकि बिहार में ये बैठक हो रही है और इस लहजे से भी ये बैठक काफ़ी अहम हो जाएगी कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार, चूंकि गठबंधन टूटने के बाद मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह पहली बार आमने सामने होंगे और एक साथ होंगे, एक मंच पर होंगे। तो देखना दिलचस्प होगा कि किस तरह की तस्वीरें निकलकर सामने आती हैं। लेकिन इतना तय है कि इस बैठक के जरिए कहीं ना कहीं बहुत सारी बातें निकलकर सामने आएंगी और बिहार के परिप्रेक्ष्य में बिहार में ये बैठक हो रही है तो इसके कई सकारात्मक संदेश भी निकल सकते हैं। जी।
जी, बहुत शुक्रिया आशुतोष आपका तमाम जानकारी के लिए।